नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है NCERT के लाइव इंटरेक्टिव सेशन में। मैं सृजन राजपूत हूं और आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 11 के माध्यम से, और इसके साथ ही आप हमें हमारे official YouTube channel NCERT official के माध्यम से भी देख रहे हैं। ये कक्षा 11 के बच्चों के लिए हिंदी का सत्र है और इस हिंदी के सत्र में आज आपकी पाठ्य पुस्तक से जो विषय चुना गया है वह वाकई ही बहुत खूबसूरत है। और अगर बात करें साहित्य की दृष्टि से या फिर कहें कि ज्ञान और जानने की रुचिकर दृष्टि से भी ये पाठ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। पाठ का विषय है, पाठ का परिचय है जाग तुझको दूर जाना। ये महादेवी वर्मा की रचना है और ये एक जागरण गीत है। तो क्या जागरण किस तरह से जागरूक किया जा रहा है या फिर क्या पुकार की जा रही है इस गीत के माध्यम से, ये आपको ज़रूर जानकर बहुत अच्छा लगेगा और आप जानने के लिए उत्सुक भी होंगे। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न आए इस सत्र के दौरान तो आप बेझिझक उन्हें हमसे साझा कीजिए। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर के माध्यम से जो इस समय आप अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। ये नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ, या फिर आप हमें मेल लिख सकते हैं D T H dot class eleven at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। इन दो माध्यमों के अलावा आप हमसे तुरंत जुड़ सकते हैं हमारे official YouTube channel N C E R T official के लाइव चैट बॉक्स के माध्यम से। तो ये बहुत से ज़रिए हैं जिनके ज़रिए आप अपने प्रश्न, अपनी प्रतिक्रियाएं, अपनी सभी सोच हमसे साझा करते हैं और ये हमें बहुत खुशी भी देता है कि आप हमसे जुड़े हैं। तो चलिए अब बिना देरी किए अपने सत्र को शुरू करते हैं। हमारे साथ इस पाठ को पढ़ाने के लिए हैं doctor Kanchan Bhardwaj ma'am. Ma'am नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
मैम हिंदी प्रवक्ता हैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली से, और क्योंकि मैम कक्षा ग्यारहवीं के बच्चों को ये पाठ पढ़ाया जा रहा है तो इसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई संदेश होगा, कोई ना कोई एक मोटिव होगा जिसको समझने का या समझाने का यहाँ प्रयत्न किया जा रहा है।
जी।
हम्म।
आ, सृजन आपका नाम बहुत सुंदर है।
Thank you ma'am.
और आ, सृजन राजपूत पूरा नाम जब मैं पढ़ रही थी तो वीरता की भी निशानी है इस समय, और जिन कवित्री के बारे में हम जानने जा रहे हैं वो सर्जक भी हैं और वीर भी हैं, संघर्षों से आगे निकलने की चाह है उनमें, और अंधेरों को अंधेरा तो कभी समझती नहीं, क्योंकि हमेशा ही अंधेरे में एक बिजली बन के चमकती हैं।
हम्म। जी। हम्म।
यही उनकी चाह है कि रात के दिवस में चाह का शर हूँ। यही बच्चों को पढ़ना है कि कितनी भी निराशा हो, कितनी भी विपरीत परिस्थितियाँ हों, लेकिन आपको उत्साह के साथ, ऊर्जा के साथ, जोश के साथ, वीरता के साथ अपनी विपरीत परिस्थितियों में आगे बढ़ते जाना है, लक्ष्य की ओर उन्मुख होना है।
हम्म।
यद्यपि कभी-कभी विपरीत परिस्थितियां हमें जीत नहीं देती हैं, हार भी गए अगर, तब भी आपके संघर्ष की, आपके लड़ने की एक पहचान बनी रहेगी। तो ये आपके प्रश्न का उत्तर है कि हम क्यों इन बच्चों को ये कविता पढ़ा रहे हैं।
जी। जी, बिल्कुल मैम, ये बात बिल्कुल किसी भी बात से अछूती नहीं है कि महादेवी वर्मा की जो रचनाएँ हैं या फिर कहीं गद्य और पद्य साहित्यों में उनका योगदान बहुत ही अमूल्य है, श्रेष्ठकर है। ऐसे में उन्हें जानने की भी रुचि हम कक्षा ग्यारहवीं के बच्चों के लिए रखते हैं। तो आपसे चाहेंगे कि आप हमारी लेखिका का परिचय भी हमारे बच्चों को दें और इस पाठ का जो एक रूप है, विस्तार रूप है, वो भी प्रस्तुत करें।
बिल्कुल। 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 लेखिका जिनके बारे में आज हम पढ़ रहे हैं, इनको हम देख सकते हैं कितनी सादगी से उनका चित्र है, आप देख रहे हैं।
हम्म।
और मंच पे हैं, माइक उनके हाथ में है, मंच की कवित्री हैं, बहुत कविताएँ मंच पे पढ़ी, यद्यपि बहुत बार उन्हें संकोच भी होता था, थोड़ा शर्मीले मिजाज की भी थी। इनको आधुनिक मीरा भी कहा जाता है और पृथ्वी की तरह गंभीरता, इसलिए महीयसी महादेवी भी कही गई, स्वतंत्रता सेनानी भी कह सकते हैं। गांधी जी से जुड़ी हुई थी। गांधी जी से इन्होंने एक प्रण लिया था कि हम हमेशा खादी पहनेंगे और खादी पहनी उन्होंने। समाज सेवी थी, समाज की इन्होंने सेवा की। प्रयाग में महिला विद्यापीठ में, नैनीताल में उन्होंने मीरा मंदिर बनाया और वहाँ पर ग्रामीणों की सेवा की, ज्ञान बांटती थी, पढ़ाती थी और भी जो मदद कर सकती थी। साहित्यकारों की भी इन्होंने सेवा की। साहित्यकार संसद नाम से एक संस्था बनाई और उस ज़माने में इन्होंने अपने पास से चौबीस हज़ार रुपये भी दिए उसके लिए।
हम्म।
और वो साहित्य के लिए कुछ किया जाना चाहिए, साहित्यकारों के लिए किया जाना चाहिए, उनकी खराब स्थितियों में सुधार आए, इसके लिए संसद में आवाज़ उठाने वाली पहली महिला थी। कई मामलों में आप कह सकते हैं कि वो एक पहली पहली बात उनमें साहित्यिक संस्था है हमारे यहाँ, उसमें उन्होंने जो है वो पहली बार उसकी सदस्यता शामिल लिए उन्होंने और साहित्य अकादमी और उन्नीस सौ बावन में वो उत्तर प्रदेश विधान परिषद में भी मनोनीत हुई और तीसरे विश्व युद्ध सम्मेलन के समापन समारोह में वो एक मुख्य अतिथि थी।
हम्म।
निराला उनके बारे में कहते थे, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो कवि हैं छायावाद के, उनके समकालीन हैं, उनके मित्र हैं, उनके भाई की तरह हैं।
जी।
देखिए ये बहुत खास बात होती है कि आपके समकालीन आपके मित्र भी हों। और पंत और महादेव निराला तो राखी बांध बंधवाते थे उनसे।
बिल्कुल।
तो निराला ने उनके बारे में कहा कि हिंदी के विशाल मंदिर की वो एक सरस्वती थी। तो भाषा के तौर पर बहुत समृद्ध थी और जब उनका जीवन बिल्कुल विद्यालय में ही चल रहा था, शिक्षा चली रही थी, तभी मैट्रिक करते करते ही उन्होंने काफ़ी रचनाएं लिख ली।
हम्म।
अब रचनाओं के बारे में जानने से पहले हमें जानना चाहिए कि वो उनका जन्म कब हुआ और कब वो पैदा हुई।
उनका जन्म 1907 में आपकी पुस्तकों में लिखा है, बहुत जगह लिखा हुआ है। लेकिन जब बाद में शोध हुआ, क्योंकि ये कहा जाता है कि 26 मार्च को वो पैदा हुए और उस दिन होली थी, तो होली के दिन उन्नीस सौ दो में ऐसा पड़ रहा है 26 मार्च में। तो बाद में जब शोध हुआ, शेरिन कुंवर के, के ने किया, तो ये बात निकल के आई कि हाँ ये 1902 रहा होगा। तो और मृत्यु उनकी 11 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी के दिन हुई। तो इस हिसाब से लगभग 80 साल की उम्र का जीवन उनका रहा और आजीवन आजीवन उन्होंने साहित्य की सेवा की। उनकी माता हेमरानी देवी, हेमरानी देवी बहुत अच्छा गाती थीं, भजन गाती थीं, आध्यात्मिक महिला थीं और जो महादेवी पर लिखने का जो प्रभाव पड़ा और जो उन्होंने गीत लिखे वो अपनी माँ का उन पर असर है। बाद में भी जो रचनाएं की उसमें आध्यात्म आता है और गीत लिख, लिखती हैं। तो गीत काव्य नाम से उनका एक निबंध है, उसमें बहुत अच्छी तरह उन्होंने गीत किसे कहते हैं इसकी परिभाषा है और गीतों में भी लोकगीत की तो जो भावभूमि आती है, जो धुन आती है, वो भी उनका असर है। पिता गोविंद प्रसाद वर्मा, बाल विवाह हुआ था इनका स्वरूप नारायण वर्मा जी से 1916 में, लेकिन उसके बाद कुछ वक्त के बाद वो फिर से अध्ययन की तरफ चली गई और अध्ययन के दौरान ही सुभद्रा सुभद्रा कुमारी चौहान कवित्री, आप सबने उनका नाम जानते हैं, बड़ी प्रसिद्ध कविता है उनकी, झांसी की रानी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। सुभद्रा कुमारी चौहान उनकी मित्र थी, निराला जी उनके मित्र थे, पंत उनके मित्र थे। क्रॉसवेट कॉलेज इलाहाबाद में 1919 में उन्होंने दोबारा एडमिशन लिया और फिर पढ़ाई पूरी की। बाद में कर्मक्षेत्र भी उनका इलाहाबाद रहा। प्रयाग महिला विद्यापीठ में वो प्रधानाचार्य भी रहीं और कुलपति भी हुई। तो इस रचनाओं की जब बात करें तो विद्यालय के शिक्षा के दौरान ही उनकी रचनाएं छपने लग गई थीं। और निहार आता है 1930 में। निहार में उनकी बड़ी कौतूहल वाली रचनाएं हैं, कविताएं हैं, जैसे कि किसी ने अभी अभी नया नया बरसने वाला बादल देखा है और जो दूर कहीं है, अब उसको छूने की इच्छा है, छू नहीं सकते, ऐसी कौतूहल, लेकिन वेदना भी है। ये निहार में है जो 1930 में आया। रश्मि 32 में आई, इसमें थोड़ा उनका दार्शनिक चिंतन। रश्मि में कुछ ऐसे गीत भी हैं जो सवैये कहिए, जो ब्रज भाषा के सवैये खड़ी बोली में लिखे गए। आलोचक नामवर सिंह जी ने बिल्कुल ये साफ बात कही कि ऐसा पहली बार हो रहा था कि ब्रज के सवैये खड़ी बोली में कोई लिख रहा था। और उन्होंने कहा कि स्वीकार किया अपने संस्मरण में कि आ, मैंने इसी तरह लिखना शुरू किया। और नीरजा 1934 में आया, सांध्य गीत 1936 में, जिसमें ये गीत जो हम पढ़ने जा रहे हैं बच्चों, जो जाग तुझको दूर जाना, इसी सांध्य गीत में संकलित है। और इन चारों का संकलन उन्नीस सौ उनतालीस में यामा में आया यामा नाम से। एक रचना दीप शिखा है उनकी। दीप शिखा, दीपक उनकी कविताओं में बहुत आता है, बहुत प्रतीक के रूप में वो प्रयोग करती हैं। दीप शिखा नाम से रचना है 1942 में, और इसमें प्रेम की पराकाष्ठा है, पीड़ा है। एक बहुत महत्वपूर्ण रचना उनकी है 1956 में जो आती है सप्तपर्णा। इसमें भारतीय दर्शन से, आर्ट्स से लेकर के और कालिदास तक उन्होंने अनुवाद किए, सीधे संस्कृत से अनुवाद किए, थेरी गाथाओं के अनुवाद किए। तो संस्कृत से सीधे अनुवाद करने वाली भी वो उस तरह की पहली थी। तो ये लेखिका ने बच्चों को जानना चाहिए कि उन्होंने बच्चों मेरा परिवार नाम से जो पुस्तक लिखी है, ये इसमें उन्होंने बच्चों को ज़रूर पढ़ना चाहिए। आ, मेरा परिवार, इसमें उनका अपना परिवार दिखता है और जो उनका अपना परिवार है वो था गिल्लू और नीलकंठ। वो जो पशु पक्षी थे उनके जो आप इसकी सूची देखें अगर तो आपको बहुत आनंद आएगा इसकी सूची देखकर ही कि इसमें क्या-क्या है। देखिए, नीलकंठ है, गिल्लू है, सोना है, गौरा है, नीलू है। तो ये अपने जो बाग बगीचे के जो जीव जंतु थे उनसे प्रेम कर रही थी। जो भी उनके दरवाजे पे आता था उनके परिवार का हो जाता था। महादेवी वर्मा एक अच्छी पत्रिका का संपादन करती थी, चांद नाम की पत्रिका का, और चांद का संकलन अब हमारे सामने मौजूद है, वो लेख हैं उनके। और इसी में उन्होंने स्त्रियों की मुक्ति से संबंधित, स्त्रियों के अधिकारों से संबंधित, स्त्रियों की परेशानियों से संबंधित निबंध लिखे और ये चांद के कारण संभव हुआ। बाद में वो श्रृंखला की कड़ियाँ नाम से 1942 में आया। ये कहते हैं कि स्त्री विमर्श की शुरुआत जो है वो बाद में हुई और सीमंदा बुआ से हुई, लेकिन ये तो उससे पहले का संकलन है। तो वो अपने आसपास के बारे में सोचती हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अगर हमें किसी भी समस्या से लड़ना है तो हमें महिलाओं के पास जाना चाहिए, क्योंकि आतंकवाद के दौर में ये बात कह रही थी कि हमें उनकी माँओं से, उनकी बहनों से, उनकी पत्नियों से बात करनी चाहिए कि इनको समझाओ कि क्यों किसी दूसरे के भाई को, दूसरे के पति को मार रहे हैं। तो ये ए, समाज के प्रति जागरूक एक लेखिका थी और वो खुद भी जागरूक थी और दूसरों को भी जागरूक करना चाहती थी। उनको गद्यकार भी थी, सिर्फ कविताएं नहीं लिख रही थी। मेरा परिवार मैंने आपको बताया कि वो अपने बाग बगीचे पशु पक्षियों के बारे में लिख रही थी। अतीत के चलचित्र में रेखाचित्र हैं उनके, भक्तिन जैसे लोग हैं उनके यहाँ, पथ के साथी अपने, मैंने कहा कि उनके समकालीन साहित्यकारों से बहुत अच्छे संबंध थे। तो वो उन्होंने प्रसाद के बारे में, निराला के बारे में, पंत के बारे में इतनी सुंदर तरीके से पथ के साथी में लिखा है कि आप उनके बारे में जानेंगे, उनकी कविताओं के बारे में जानेंगे। श्रृंखला की कड़ियाँ की बात मैंने आपसे की कि इसमें उन्होंने स्त्रियों से संबंधित लिखा। आ, लेखन संपादन उन्होंने किया। चांद पत्रिका 1923 से जो निकाली उसमें पूरे राष्ट्र के लोग उसमें लिख रहे थे और बहुत अच्छी तरह संपादन कर रही थी। और आ, क्रांतिकारी पत्रिका थी उस समय की ये, और क्रांतिकारियों द्वारा समर्थित थी।
जी।
तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रिका थी और आज़ादी के लड़ाई के दौरान बहुत लोगों को इससे वो जागरूक कर रही थी, लेखन के लिए भी और पाठकों के लिए भी। बहुत सी स्त्रियों ने इसमें लेख लिखे अपने। आ, ये अब जागरण गीत की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। महादेवी वर्मा का ये जागरण गीत है। लोग कह समझते हैं कि महादेवी वर्मा केवल पीड़ा की कवित्री हैं, जिसमें गीत लिखे हैं तो प्रेम के गीत लिखे हैं, लेकिन ये गीत आप जब जानेंगे तो आप देखेंगे कि पूरी जनता को जगा रही हैं। जाग तुझको दूर जाना 1936 का है। आप वर्ष से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये आज़ादी के दौर की लड़ाई है। क्या इसमें क्यों आपने सवाल पूछा था कि क्यों पढ़ रहे हैं हम ये? निराशा हमारे जीवन में नहीं होनी चाहिए, चाहे कितनी भी विपरीत परिस्थितियां हों, हमें आशा के साथ और जोश के साथ उन परिस्थितियों से संघर्ष करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए।
जी।
ये सब आप इस गीत में देखेंगे।
जी।
चिर सजग आंखें, आप कुछ पूछना चाहती हैं?
जी, मैम क्योंकि आपने अ, कहा कि वो अ, ऐसी कवयित्री थी जिन्होंने कि लोगों को निराशा के प्रति जागरूक होने को भी कहा कि आप आशावादी रहें।
बिल्कुल पूछ।
वहीं चंद पंक्तियाँ हैं उनकी एक रचना की जिसमें वो कहती हैं, वे मुस्काते फूल नहीं जिनको आता है मुरझाना, वे वे तारों के दीप नहीं जिनको भाता है बुझ जाना। ये बहुत खूबसूरत रचनाओं में से एक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ भी वो वही कह रही हैं कि आप जागिए।
हुँ।
चिर सजग आंखें उनींदी, आज कैसा व्यस्त बाना, जाग तुझको दूर जाना। आंखें क्यों दी हैं ईश्वर ने? कि आप देख सकें कि आगे गड्ढा है, आगे कुछ जीव जंतु है, आगे कुछ हथियार हैं जिनसे आप अपने को बचाएं। तो सजग रहने वाली आंखें आज उनींदी क्यों हैं और क्यों अस्त व्यस्त वेशभूषा है? बाना, आप बाना माने वेशभूषा, क्यों अस्त व्यस्त हैं? जब हम निराश होते हैं तभी अस्त व्यस्त होते हैं। सजग हैं, कोई मिलने आ रहा है या हमें कहीं जाना है तो तैयार हैं, अच्छी तरह तैयार होकर जाते हैं। तो पूछ रही क्यों उनींदे हैं? आज़ादी की लड़ाई का दौर है, आप सबको एकजुट होकर ब्रिटिश सरकार से लड़ना है, तो उनींदे नहीं रह सकते, जागना है, जगा रही हैं। चिर सजग आंखें उनींदी, आज कैसा व्यस्त बाना, जाग तुझको दूर जाना। अचल हिमगिर के हृदय में आज चाहे कंप होले, या प्रलय के आंसुओं में मौन अलसित व्योम रोले। आज पी आलोक को डोले तिमिर की घोर छाया, जाग कर विद्युत शिखाओं में निठुर तूफान बोले। पर पर तुझे है नाश पथ पर चिन्ह अपने छोड़ आना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। पहली पंक्ति पर देखिए, अचल हिमगिरी, हिम माने बर्फ, गिरी माने पर्वत, और अचल माने जो कभी हिल नहीं सके, पहाड़ हिलता नहीं है, लेकिन कभी भूकंप आने लगे तो पहाड़ पृथ्वी सब हिलता है। तो अचल हिमगिर के हृदय में आज चाहे कंप होले, चाहे पहाड़ भी कांप जाए, बर्फ से ढका हुआ पहाड़ में भी कंपन पैदा हो जाए, भूकंप आ जाए, या प्रलय के आंसुओं में मौन अलसित व्योम रोले। व्योम माने आकाश अलसा रहा हो, खामोश हो, प्रलय के आंसू बरसने लगे। प्रलय वो स्थिति है जब पूरी पृथ्वी जलमग्न हो जाए, माने जब ऐसा आंधी तूफान आए, ऐसा भूकंप का आए कि पहाड़ भी कांपने लगे और आसमान से इतनी बरसात हो कि धरती पर जलमग्न हो जाए पूरी धरती। आज पी आलोक को डोले तिमिर की घोर छाया। देखिए आलोक और तिमिर दोनों एक दूसरे के विपरीत विलोम शब्द हैं। आलोक माने प्रकाश और तिमिर माने अंधकार। चाहे अंधकार ने पूरे प्रकाश को पी लिया हो, ऐसी भयानक स्थितियां हों, तब और जाग कर विद्युत शिखाओं में निठुर तूफान बोले। विद्युत शिखाओं माने बिजली की रेखा, और चाहे बिजली चमक रही है, निष्ठुर तूफान, ऐसी जो परिस्थितियां हैं कि पहाड़ भी हिल रहे हैं, धरती जलमग्न है, इतनी बरसात हो रही है और अंधकार ने सारे प्रकाश को पी लिया है और बिजली चमक रही है, ऐसा तूफान आ जाए तब भी साहस देखिए, जोश देखिए, तब भी तुझे है नाश पथ पर चिन्ह अपने छोड़ आना, जाग तुझको दूर जाना। ऐसा नाश का पथ है कि आप अगर आगे बढ़ेंगे तो आप, आपका नाश निश्चित है, लेकिन आपको रुकना नहीं है, डरना नहीं है, अपनी पहचान वहां पर छोड़ कर आनी है। माने कि अगर आप अंग्रेजों के विरुद्ध विपरीत परिस्थितियों में जा रहे हैं तो बहुत संभव है कि आपको अंग्रेज गिरफ्तार कर लें, आपको फांसी पे चढ़ा दें, तो आपका नष्ट होना निश्चित है, पर फिर भी आपको आगे जाना है। शहीदों में नाम लिखा जाएगा, आपका नाम लोग जानेंगे, दीप से दीप जलेगा, एक जना आगे जाएगा तो दूसरे और लोग जाएंगे। ऐसा जोश जनता में भरना चाहती हैं। जाग तुझको दूर जाना। आंधी आए, तूफान आए, प्रलय की परिस्थितियां आए, लेकिन तब भी आपको घबराना नहीं है और आगे बढ़ना है। आगे चलते हैं दूसरे बंद की तरफ। दूसरा बंद है, बांध लेंगे क्या तुझे ये मोम के बंधन सजीले।
देखिए, जो बाधाएँ होती हैं कभी-कभी सुखद बाधाएँ भी होती हैं। बहुत सुंदर जब चीज़ें हैं, आप सुख में हैं तो भी आप कहते हैं हम क्यों जाके दूसरों के लिए लड़ें, हम क्यों बाहर घर से निकलें, हम तो अपने घर में बहुत आराम से हैं, बाहर हमें कोई कष्ट नहीं है। लेकिन कहती हैं बांध लेंगे क्या तुझे ये मोम के बंधन सजीले, पंथ की बाधा बनेंगे तितलियों के पर रंगीले। पंथ की बाधा की में बड़ी की मात्रा होगी, पंथ की बाधा बनेंगे तितलियों के पर रंगीले, विश्व का क्रंदन भुला देगी मधुप की मधुर गुनगुन, क्या डुबा देंगे तुझे ये फूल के दल ओस गीले। फूलों की पत्तियां जो इसमें ओस पड़ी हुई है ऐसी सुंदर लगती हैं, लेकिन क्या आप उसके सौंदर्य में खो जाएंगे? तो ना अपनी छाह को अपने लिए कारा बनाना, कारा माने कारावास, अपनी छाया कोई बड़ी फेमस बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति हुई है कि तू ना अपनी छाह को, कि तुम्हें पहचान मिल गई या तुम्हारे लिए छाया है, तुम सुख में हो तो अब तुम इसी में कह दो, अब तुम्हें क्यों घर से बाहर निकलकर विश्व का क्रंदन सुनना है।
हम्म।
देखिए कैसी विश्व की पीड़ा अपने मन में, और विश्व की पीड़ा को दूर करने की बात का संदेश भी देती हैं। केवल अपने सुख से सुखी नहीं रह जाना, दूसरों के लिए विश्व का क्रंदन सुनो कान में। ऐसा नहीं है कि आप सुख में हैं तो आपको दूसरी जनता का दुख दिखाई नहीं दे रहा। और क्या तितलियों के पर रंगीले, यहाँ प्रतीकों में बात है, महादेवी वर्मा के प्रतीक हैं ये कि तितलियां बहुत सुंदर हैं, रंगीन हैं, आपके आसपास बहुत सुख सुविधाएं, आपको कोई कष्ट नहीं है, लेकिन विश्व की करुणा के लिए अब आप कह सकते हैं कि ये, ये गौतम बुद्ध से भी आया, बौद्ध धर्म से भी आया, महादेवी पर उसका प्रभाव था बुद्धत्व का, इसीलिए वो अप दीपो भव की बात भी करती हैं कि खुद जलो, दीपक प्रकाश देता है, लेकिन खुद जलता भी तो है, तो खुद जलकर भी, इसीलिए इससे पहले कहा है कि नाश पथ पर नष्ट भी हो जाना, तब भी जाकर दूसरों को प्रकाश देना है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
और मधुर की मधुर गुनगुन, मधुर माने भंवरा, आपके कान में भंवरे की मधुर गुनगुन है, लेकिन तब क्या उस गुनगुन में आप विश्व का क्रंदन, क्रंदन माने पीड़ा, दुख में रोना, चीखना, जो पूरा दु-, संसार दुख में है, तो क्या आप ये पीड़ा भुला देंगे?
हम्म। हम्म।
क्योंकि आपके कान में तो भंवरे की मधुर गुनगुन है। तू ना अपनी छाह को अपने लिए कारा बनाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना।
जी, अति सुंदर।
देखिए आप सुख में हैं, लेकिन पर पीड़ा की बात कही है।
हम्म।
वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। मैथिली शरण गुप्त ने कहा पंथ की बाधा बनेंगे तितलियों के पर रंगीले। आपकी जो रंगीन सुख सुविधाएं हैं, गद्दे लगे, आपके पास घर है, आपको कोई कष्ट नहीं है, लेकिन जब आप सुख में है तो दूसरों को दीजिए। महादेवी वर्मा का जीवन भी ऐसे ही था, कोई उनके दरवाजे से खाली नहीं जाता था। पशु पक्षी गिलहरी सब उनके यहाँ रहते थे और कई लोगों को उन्होंने उन, उनको दान दिया है। आप देखिए, मैं साहित्यकार की संस, मैं साहित्यकार संसद का मैंने मामला उठाया था, बताइए आपको बात।
हम्म।
उन्होंने अपने पैसे से दूसरों के लिए ज़मीन खरीदी कि वो वहाँ पर साहित्यकार आएँ और वहाँ रहें और ये चले। बाद में वो थोड़ा मुश्किल हो गया, लेकिन लेकिन उन्होंने एक कोशिश की। तो हमेशा उनकी एक प्रेरणा है, एक संदेश है कि आप सुख में हैं तब भी दूसरों के लिए काम करें। आपके ऊपर छत है, आ, आप लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घर में कैद हो जाएं। आप दूसरों के लिए कुछ करें, उनका दुख दूर करने का प्रयास करें। आप कह सकते हैं कि ये बुद्ध की करुणा है। बुद्ध भी दूसरों का दुख दूर करना चाहते थे।
हम्म।
ये बुद्ध को एक बार एक पक्षी गिरा जब दिखाई दिया कि उसको वाण लगा है, तीर लगा है, तो उठा करके उसको मिट्टी लगाते हैं कि मिट्टी में बहुत ताकत है और फिर उड़ा देते हैं। महादेवी वर्मा भी दूसरों के दुख को दूर करने की बात कह रही हैं। और सुंदर तो आपको वो ओस की बूंदें जिस फूलों पे गिरी हुई हैं, ये प्रतीक है आपकी सुख सुविधाओं का, आपके आसपास जितनी सुंदर चीज़ें हैं, क्योंकि संघर्ष में कष्ट है, संघर्ष में आपके लिए बहुत संकट है, हो सकता है आपका जीवन भी नष्ट हो जाए, लेकिन फिर भी निराश नहीं होना है और केवल अपने सुख की कारा में कैद नहीं होना है। आपको दूसरों के लिए काम करना है, उनकी पीड़ा को भी दूर दूर करना है। तो देखिए, लोक कल्याण की भावना भी सिखा रही हैं, ये संदेश है।
हम्म।
आपने बहुत अच्छा सवाल किया था कि क्यों ये कविता हम पढ़ रहे हैं।
जी। जी मैम, वाकई इस कविता को पढ़ते हुए, सुनते हुए और जानते हुए मुझे भी बहुत हर्ष हो रहा है। तो मैं इस चीज़ को लेके भी श्योर हूँ कि जो हमारे साथ हमारे व्यूअर्स जुड़े हुए हैं, कक्षा 11वीं के छात्र छात्राएं इस पाठ को पढ़ रहे होंगे, तो वो भी अगर कभी अपनी परीक्षाओं की तैयारी के दौरान भी अगर निराश हों तो एक बार किताब उठाएं और पन्ने खोलकर इस कविता को दोहरा लें, तो यकीनन उनको भी जो है ना एक पॉजिटिविटी, एक सकारात्मकता मिलेगी इस पंक्तियों से।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। परीक्षा के दौरान जीवन में भी किसी भी तरह की निराशा हो, आप उससे आगे बिल्कुल जाएंगे, ना घबराना नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
दूसरों को भी इसके लिए आप उनको उनको काउंसलिंग कर सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं कि घबराना नहीं है, अंधेरे से आगे रोशनी मिलती है। तीसरे बंद की तरफ चलते हैं। वज्र का उर एक छोटे अश्रुकण में धो गलाया, दे किसे जीवन सुधा दो घूंट मदिरा मांग लाया। सो गई आंधी मलय की वात का उपधान ले क्या, विश्व का अभिशाप क्या चिर नींद बनकर पास आया। अमरता सुत चाहता क्यों मृत्यु को उर में बसाना, जाग तुझको दूर जाना। वज्र का उर, उर माने होता है हृदय और वज्र माने पत्थर।
हम्म।
वज्र का उर माने पत्थर दिल, पत्थर हृदय में आप, आपको पास वज्र का हृदय होना चाहिए। लेकिन एक आँसू मिल गया, माने घर वालों ने कह दिया अरे नहीं बाहर मत जाओ, बाहर पुलिस है, बाहर नहीं जाओ, बाहर बहुत कष्ट हैं, तो आप जो लोगों ने रोक दिया आपको कि नहीं नहीं बाहर संघर्षों में मत जाइए, तो आप उसी एक आँसू किसी अपने ने रोका तो आप उसी में एक अश्रुकण में पत्थर हृदय गल गया। पत्थर का हृदय माने जिसमें जो, जिसमें आगे बढ़ने की चाह है, एक सख्त इच्छा, और वो एक आँसू में गल गई। दे किसे जीवन सुधा, सुधा माने अमृत, जीवन रूपी अमृत किसको दान कर दिया, और दो घूंट मदिरा मांग लाया। मदिरा माने एक ऐसा द्रव्य, शराब, जिसके आप नशे में आ गए। दो घूंट शराब क्या पी ली, सुख सुविधाएँ क्या मिल गई, आप थोड़ा आराम में क्या आ गए कि जीवन रूपी अमृत आपने दे दिया। जीवन का अमृत क्या है कि दूसरों को भी जीवन बांटना, दूसरों के लिए भी प्रकाश देना, उनको भी प्रकाशमय करना। ऐसा नहीं है कि केवल आप अपने में सुख पाएं। कितना स्वार्थ को दूर करने की बात और लोक कल्याण की बात है। सो गई आंधी मलय की वात का उपधान ले क्या, मलय की वात, वात माने वायु, मलय पर्वत से आने वाली सुगंधित वायु। मलय पर्वत पर चंदन के पेड़ लगे होते हैं, इसलिए मलय पर्वत से जो वायु आती है वो सुगंधित वायु है। तो क्या मलय पर्वत से जो सुगंधित वायु आ रही है उसमें तुम्हारे भीतर की जो आंधी है, क्यों आंधी है? क्योंकि बाहर अगर सब लोग बेचैन हैं, अगर बाहर के लोग प्राणी दुखी हैं, संसार दुख में है, तो आपके अंदर बेचैनी तो होगी। तो वो बेचैनी की आंधी क्या थोड़ी सी सुगंधित वायु से दब सकती है? नहीं दब सकती। प्रश्न कर रही हैं कि मन की बेचैनी, पूरा संसार अगर दुखी है, लोग करुणा, लोगों को करुणा चाहिए, लोगों के दुख को दूर करने की बात है, आपका मन बेचैन है, तो फिर क्या थोड़ी सी सुगंधित वायु, थोड़ी सी मलय वात आपको उस अंदर की बेचैनी से, मन में जो आंधी है उससे दूर कर सकती है? नहीं, आंधी सुगंधित वायु से दब नहीं सकती। विश्व का अभिशाप क्या चिर नींद बनकर पास आया? विश्व का अभिशाप क्या, क्या तुम्हें संसार का कोई अभिशाप लगा है कि चिर नींद में सोए हो, जाग ही नहीं रहे हो कि आसपास कितने आ, सामाजिक परिस्थितियां विकट हैं, लोग कितने अत्याचारों से त्रस्त हैं। तो जब तक एकजुट होकर सब लोग लड़ेंगे नहीं तब तक कैसे देश आज़ाद होगा। कहती हैं कि तुम तो अमरता सुत हो, अमृत को प्राप्त। अभी भारतीय दर्शन की बात है, अभी बौद्ध दर्शन आप देख रहे थे, जागरण ही एक अपने आप में एक दर्शन की बात है, क्योंकि जब तक आप आध्यात्म से जुड़ते नहीं हैं, इस सांसारिक सुख सुविधाओं में अपना जीवन व्यतीत हैं, मतलब कि आप सोए हुए हैं। ये निर्गुण पंथियों ने भी कहा है कि जब तक आप सांसारिक सुख सुविधाओं में हैं तब तक आप सोए हैं, जब आप जागे मतलब अब आप आध्यात्म में ईश्वर से मिल रहे हैं। तो यहाँ भी है कि जब आप सुख सुविधाओं में लिप्त हैं, तो तुम लेकिन क्यों? क्योंकि यहाँ आत्मा तो, अब आप गीता की बात भी कर सकते हैं कि आत्मा तो अजर अमर है, आत्मा तो मरती नहीं है, तो तुम तो अमृत तो पुत्र हो, फिर क्यों चाहते हो अमरता सुत चाहता क्यों मृत्यु को उर में बसाना। लेकिन ये मरण है मनुष्य के लिए कि वो जीते जी दूसरों के लिए मदद ना करे। ये मरण है कि आप संघर्ष ना करें। ये मरण है कि आप विकट परिस्थितियों में निराश हो जाएं, हथियार डाल दें और आगे ना बढ़ें। तो कह रही कि तुम तो अमृत पुत्र हो, फिर हृदय में मृत्यु को क्यों बसाना चाहते हो? जाग तुझको दूर जाना। जागरण की बात करती हैं, विकट परिस्थितियों में संघर्षरत कहने की बात करती हैं और कहती हैं कि सुख भी आपकी बाधा नहीं बननी चाहिए। अगर आपको सुविधाएं हैं, इसका मतलब ये नहीं कि अब हम चैन से सो जाएं।
जी।
आगे बढ़ते हैं, अगला एक और बंद है। कह न ठंडी सांस में अब भूल वो जलती कहानी। कह न ठंडी सांस में, ठंडी सांसें कब भरते हैं? जब निराश हो जाएं, अब नहीं कुछ कर सकते, अब हमसे कोई काम नहीं होगा। तो कह रहे कह ना ठंडी सांस में अब भूल वो जलती कहानी, आग हो उर में तभी दृग में सजेगा आज पानी, हार भी तेरी बनेगी माननी जय की पताका, राख क्षणिक पतंग की है अमर दीपक की निशानी, है तुझे अंगार शैया पर मृदुल कलियां बिछाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। देखिए आग में महादेवी जी के यहाँ बार बार आती है। आग, आग का प्रकाश अंधकार को काट देता है। तो आग हो उर में, हृदय में आग है, माने कि जोश है, ऊर्जा है, प्रकाश है, तभी दृग में सजेगा आज पानी। आपकी आंख में करुणा का पानी है, करुणा के आंसू हैं। दूसरों के दुख को देखकर भी हम लोग रोते हैं कई बार। आपने कई बार देखा होगा, फिल्म देख रहे हैं, कोई नाटक देख रहे हैं कुछ, या किसी दूसरे को वैसे ही दुखी देख रहे हैं, तो आपकी आंख में भी पानी आ जाएगा। लेकिन आपकी आंख में करुणा का पानी तो है, लेकिन हृदय में उनके लिए कुछ करने की चाह नहीं है, तो फिर बात नहीं बनेगी। आग हो हृदय में, कुछ करने का जोश हो, कुछ दूर, दुख दूर करने की बात हो, तभी द्रग में, द्रग माने आंखें, तभी द्रग में करुणा की का पानी भी, करुणा के आंसू भी सजे हुए दिखाई देंगे। हार भी तेरी बनेगी। अब संघर्ष में हमेशा विजय मिले ऐसा नहीं होता। हार भी तेरी बनेगी माननी जय की पताका।
यदि हार भी गए ना तब भी आपका मान सम्मान होगा, तब भी आपकी विजय की पताका माने झंडा, तब भी आपकी विजय का झंडा लहराएगा, तब भी आपकी पहचान बनेगी। अब इसमें उदाहरण देती हैं पतंगे का कि अगर पतंगा जल भी जाता है दीपक के आसपास तब उसकी राख भी, इस बात की कहानी तो कहती है कि यहाँ पे कोई पतंगा आया था और वो दीपक से टकराया था और वो जल गया, उसकी पहचान तो बताती है अमर दीपक की निशानी।
जी।
पतंगा जल कर भी अमर हो गया और दीपक ये भी निशान रह गया कि यहाँ पे कोई दीपक जल रहा था। दीपक भी जल गया, पतंगा भी जल गया, लेकिन पतंगे की जो राख रह गई तो वो दीपक की भी पहचान बन गई और पतंगे की भी। है तुझे अंगार शैया पर मृदुल कलियां बिछाना। देखिए बहुत चुनौतीपूर्ण बात है कि अंग, शैया माने बिस्तर और अंगार माने आग। आग रूपी बिस्तर पर जब आप कोमल कलियां रखेंगे तो उनका जलना तो तय है, बिल्कुल जलेंगी। तो आ है तुझे अंगार शैया पर मृदुल कलियां बिछाना, इसीलिए पहले बंद में उन्होंने कहा था पर तुझे है नाश पथ पर चिन्ह अपने छोड़ाना। भले ही आपको मालूम है कि आप यहाँ पर नहीं बचेंगे या आपको हार भी मिल सकती है, तब भी आपको संघर्षरत रहना है। अंगार शैया पर मृदुल कलियां बिछाना है। लेकिन बहुत बहुत जागरूकता के साथ चुनौती भी देती हैं कि तू ना अपनी छाह को अपने लिए कारा बनाना, अपनी छाह को अपने लिए कारा नहीं बनाए। ऐसा ना हो कि आप ये सोचें कि मैं, मैं, मुझे छाव मिल गई है, मुझे पहचान मिल गई है, तो अब मुझे लोक कल्याण नहीं करना। स्वार्थी होने को बहुत चुनौती देती हैं। और इस तरह से ये गीत आप देखिए किस तरह जागृत करता है। ऐसा अगर मानते हैं कि महादेवी वर्मा सिर्फ प्रेम की, विरह की कवित्री हैं, मैं नीर भरी दुख की बदली हूँ, तो ये गीत तो कम से कम ऐसा आपसे नहीं कहता। और जिस समय में महादेवी वर्मा थी उस समय में के साथ जुड़ी हुई थी। अगर ये आज़ादी की लड़ाई का दौर है तो जनता को जगा रही हैं। आज़ादी के बाद वो सवाल भी पूछती हैं, पूछता क्यों शेष इतनी रात, ये ये भी कहती हैं कि इतना लड़ लिए तो फिर भी पूछता हूँ, फिर आज़ादी के बाद भी पूछती हैं कि ये व्यथा की रात का कैसा सवेरा है। कि अब ये ज-, मतलब आज़ादी मिल गई लेकिन फिर भी अगर दुख दूर नहीं हुए तो फिर वो अपनी भाषा में एक गीत लिखती हैं। माने कि वो राजनीतिक रूप से सजग थी, समाज सेवी थी, लोक कल्याण की भावना से भरी हुई थी और आध्यात्मिक की बात भी करती हैं। आपने देखा इसमें बौद्ध दर्शन भी है, अपदीपो भव की बात भी करती हैं, इसमें आग भी है, इसमें बादल भी है, इसमें बरसात भी है। ये, ये प्रतीक है महादेवी जी के। जब आप इस कविता को पढ़ें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि कुछ जो शब्दावली है वो तत्सम शब्दावली है, और वो तत्सम शब्दावली इसलिए है क्योंकि महादेवी वर्मा, अ, संस्कृत अच्छी तरह जानती थी, संस्कृत में एमए किया हुआ था उन्होंने और बहुत ही अच्छी पढ़ी लिखी थी। अ, तो ये एक गीत है और जागरण गीत है। उनकी रचनाओं के मैं आपको चित्र दिखाऊं तो आप देखिए कि निहार, रश्मि, नीरजा, सांध्य गीत, ये उनकी रचनाओं के चित्र हैं। यामा, ये उनके कवर पेज हैं। श्रृंखला की कड़ियाँ आपको अपनी पुस्तकालय में ये दिखें ये किताबें तो आप उन्हें ज़रूर पढ़िए। पथ के साथी, मेरा परिवार, ये तो आप खरीद कर भी पढ़ें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि भारत सरकार ने उनके लिए एक टिकट, डाक टिकट जारी किया था महादेवी वर्मा के लिए तो उन्नीस सौ इक्यानवे में। ये देखिए, इस पर आप एक पेंटिंग देख रहे हैं महादेवी वर्मा की बनाई हुई, तो मैं आपको उनके चित्र दिखाऊंगी आगे। ये वो खुद बनाती थी और जल चित्र हैं ये, और बहुत ही सादगीपूर्ण जीवन था उनका।
जी।
देखिए कितनी सादगी से हमें धोती पहने हुए और ज़मीन पर बैठकर वो हैं। साहित्यकार संसद के बारे में मैंने आपको बताया कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ बोलती थी, खुद से लोगों के लिए काम करती थी, अपने पास से पैसा दिया। अगर पैंसठ हज़ार की ज़मीन खरीदी गई, अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि चौबीस हज़ार रुपये मैंने खुद से दिए। और नैनीताल में उन्होंने ज़मीन खरीदी, मीरा मंदिर नाम से गांव वालों की सेवा की। तो लोगों के मन बदलना चाहती थी अपने कर्म से। एक चित्र है आपके सामने, देखिए इसमें उन सब स्थानों के बारे में है जहाँ जहाँ से महादेवी के जीवन का जुड़ाव था। आप जब पढ़ते हैं तो उन जानिए कि कोई लेखक किन किन जगहों से जुड़ा हो। इसमें देखिए इलाहाबाद है जो जहाँ उनका उन कर्म क्षेत्र था, इसमें फर्रुखाबाद है जो उनका जन्म स्थल था, और इसमें बनारस है, इसमें लखनऊ भी दिखाया है जहाँ पे उत्तर प्रदेश की विधान परिषद में वो सदस्य मनोनीत हुई। इसमें नैनीताल है जहाँ उन्होंने मीरा मंदिर बनाया था। तो इस तरह से आप देखें, जब आप पढ़ें पाठ को और लेखक को, तो उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। आप पुरस्कार देखें, महादेवी वर्मा को बहुत तरह से पढ़ा जा सकता है और विद्यालय से लेकर के एमए तक, शोध तक, सामान्य लोग भी उनके गीत गाते हैं। सर्वोच्च सम्मान हमारे देश का ज्ञान साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्हें यामा के लिए मिला उन्नीस सौ बयासी में, पद्म भूषण मिला उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ अट्ठासी में मरणोपरांत उन्हें पद्म विभूषण भी मिला और 1943 में मंगला प्रसाद पारितोषिक और भारत भारती। ये साहित्य के सब बड़े बड़े सम्मान हैं जो महादेवी जी को दिए गए, उन्हें सम्मानित किया गया। दरअसल पुरस्कार खुद भी सम्मानित हुए उनके पास जाकर। 1934 में सेक्सरिया पुरस्कार मिला उन्हें, 1942 में द्विवेदी पदक मिला स्मृति की रेखाएं पर, 1971 में साहित्य अकादमी संस्था को ज्वाइन करने वाली वो पहली महिला थी। और एक फिल्म है नील आकाशेर नीचे, बंगाली में है, बांग्ला में है, वो चीनी भाई नाम से एक संस्मरण है उनका, उस पर मृणाल सेन ने फिल्म बनाई है उन्नीस सौ अड़सठ में। बहुत सुंदर फिल्म है वो, आपको उपलब्ध है यूट्यूब पर, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से महादेवी वर्मा के ये देखिए चित्र बनाती हुई हैं। ये मैंने दूरदर्शन के एक वीडियो से कुछ चित्र आपके लिए निकाले हैं। और ये दीप दीप शिखा दीपक, ये देखिए अंधेरा है तो भी उनके दीपक की एक रेखा ज़रूर जाती है, उनकी चित्रों में भी है। कितने लहराते बहते हुए चित्र हैं ये। अंधेरे में भी एक बिजली चमक रही, जो आपने कविता में पढ़ा वो देखिए चित्र में भी उन्होंने उकेरा है, खुद बनाती थी वो ये पेंटिंग, एक फ़ोटो मैंने आपको दिखाया। तो इस तरह से महादेवी वर्मा जी को आप जानें। और कोई सवाल आपके मन में हो तो आप पूछिए, नहीं तो हम और बातें अभी कर सकते हैं उनके बारे में।
जी मैम, जितने भी सवाल थे वो सभी उनकी रचनाओं में, मतलब एक महिला जो कि अ, इतनी परिपूर्ण है, चाहे वो गद्य हो, पद्य हो, उनका लेखन हो, और फिर बात यहाँ उनकी चित्रकारी की भी हम देख रहे हैं, तो अ, सभी खूबियों से वो परिपूर्ण है और ऐसी अ, महिला का सानिध्य हमारे साहित्य को मिला, ये वाकई ही बहुत गर्व की बात है मैम।
आजीवन आजीवन साहित्य की सेवा की उन्होंने।
जी। हम्म, बिल्कुल।
और पहले कविताएं लिख रही थी, फिर 1942 के बाद उन्होंने गद्य लिखना शुरू किया, समाज के लोगों की पीड़ा उन्होंने लिखी, और अगर देखा कि आसपास निराशा है तो जागरण गीत लिखा, आध्यात्म से जुड़ी बातें लिखी, राजनीतिक रूप से सजग थी तो बराबर उस पर भी बात कर रही थी। और भाषा के बारे में बात करूँ तो नावर जी ने कहा उनके लिए कि उन्होंने ब्रज के सवैये खड़ी बोली में लिखे, और उन्होंने कहा कि रश्मि किताब जब मेरे पास आई तो मैंने उनको देखकर सवैये लिखने शुरू किए। और तो भाषा के रूप में बिल्कुल शुद्ध तत्सम शब्द आपको मिलेंगे यहाँ। आप देखेंगे कि भाषा में आपको ये कविता पढ़ने में हो सकता पहले लगे कि ये मुश्किल है क्योंकि इसमें तत्सम शब्द हैं। तत्सम शब्द कहाँ कहाँ हैं आपके सामने मैं दोबारा कविता रख रही हूँ और आप देखिए। अचल हिमगिरी, अचल हिमगिरि के हृदय में आज चाहे कंप होले, या प्रलय के आंसुओं में मौन अलसित व्योम रोले, आज पी आलोक को डोले तिमिर की घोर छाया, आज पी आलोक को डोले तिमिर की घोर छाया,
जी।
जाग कर विद्युत शिखाओं में निठुर तूफान बोले, पर पर तुझे है नाश पथ पर चिन्ह अपने छोड़ आना, जाग तुझको दूर जाना।
जी।
इसमें जो आ, व्योम शब्द है, आलोक शब्द है, तिमिर शब्द है, ये सब तत्सम शब्द हैं। ये तत्सम शब्द आप जाने कि इनके अर्थ क्या हैं। आपको आलोक माने प्रकाश, तिमिर माने अंधेरा, व्योम माने आकाश। क्योंकि जब आप कविता पढ़ेंगे, हम ये गीत है, हम इसे गा भी सकते हैं, कई तरीकों से इसे गाया जा सकता है। और आप अगर कहीं देखेंगे तो आपको कुछ यूट्यूब पर या कहीं कुछ गीत गाए हुए भी मिल सकते हैं। आप खुद भी कोशिश करके गा सकते हैं क्योंकि गीत है। अचल पूरी मात्राओं में अट्ठाईस अट्ठाईस मात्राओं में आप अगर देखेंगे तो गीत की जो टैगलाइन है जाग तुझको दूर जाना, इसमें चौदह मात्रा है और बाकी में अट्ठाईस अट्ठाईस हैं। आपको अगर मात्राएं गिनना आप क्या कक्षा ग्यारह में है, छंद सीखने चाहिए तो छंद आप उसमें सीख सकते हैं कि जैसे जाग तो जा में दो मात्रा है और गा में एक मात्रा है, तीन। तुझको तो छोटा ऊ की मात्रा को हम नहीं गिनेंगे, ता में एक, झा में एक और का में दो, तो दो एक तीन जाग में थी और चार मात्रा तुझको में है। फिर दूर में बड़ा ऊ की मात्रा को हम दो मात्रा गिनेंगे तो फिर दा दूर में दू में दो और रा में एक, फिर जाना, तो जा में आ की मात्रा है, जहाँ पर दीर्घ मात्रा है तो फिर वो दो हो जाता है, तो जाना में भी चार मात्रा है। तो आप इस तरह मात्राएं गिनिएगा और फिर आप इसको वो पढ़कर देखेंगे तो जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। पाठ करना बहुत महत्वपूर्ण बात है क्योंकि उससे आपको छंद का अंदाज़ा होता है, शब्दों के अर्थ जानना बड़ी महत्वपूर्ण बात है क्योंकि उससे आप खोलते हैं कि ये किन शब्दों के क्या अर्थ हैं, उसके बाद आप उसकी भावना में उतरते हैं। महादेवी वर्मा की भावना, लोक कल्याण की भावना, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। मैं आपको एक बार पूरी कविता पढ़ के सुनाती हूँ अच्छी तरह। अगर आपको बहुत आनंद आ रहा है तो आप इसे पढ़ेंगे मेरे साथ और पढ़ेंगे तो आपको और अच्छा लगेगा।
जी बिल्कुल। हम्म।
चिर सजग आंखें उनींदी आज कैसा व्यस्त बाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। फिर से बोल सकते हैं, चिर सजग आंखें उनींदी आज कैसा व्यस्त बाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। अचल हिमगिरि के हृदय में आज चाहे कंप होले, या प्रलय के आंसुओं में मौन अलसित व्योम रोले। आज पी आलोक को डोले तिमिर की घोर छाया, जाग कर विद्युत शिखाओं में निठुर तूफान बोले। पर तुझे है नाश पथ पर चिन्ह अपने छोड़ आना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। बांध लेंगे क्या तुझे ये मोम के बंधन सजीले, बांध लेंगे क्या तुझे ये मोम के बंधन सजीले। पंथ की बाधा बनेंगे तितलियों के पर रंगीले। विश्व का क्रंदन भुला देगी मधुप की मधुर गुनगुन, क्या डुबो देंगे तुझे ये फूल के दल ओस गीले। तू न अपनी छाह में अपने लिए कारा बनाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। तीसरा बंद देखिए, वज्र का उर एक छोटे अश्रुकण में धो गलाया, दे किसे जीवन सुधा दो घूंट मदिरा मांग लाया। सो गई आंधी मलय की वात का उपधान ले क्या, विश्व का अभिशाप क्या चिर नींद बनकर पास आया। अमरता सुत चाहता क्यों मृत्यु को उर में बसाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। अंतिम देखिए, कहना ठंडी सांस में अब भूल वो जलती कहानी, आग हो उर में तभी दृग में सजेगा आज पानी। हार भी तेरी बनेगी माननी जय की पताका, राख क्षणिक पतंग की है अमर दीपक की निशानी।
है तुझे अंगार शैया पर मृदुल कलियां बिछाना, जाग तुझको दूर जाना, जाग तुझको दूर जाना। तो पूरी लय ताल में है। महादेवी वर्मा लोक गीतों को अच्छी तरह जानती थी और गीत की लय ताल पर और, और भी जो निराला ने जो गीत लिखे वो तो और संगीत के साथ लिखे हैं, उन वो राग भी जानते थे। तो इस तरह से आप इसे पढ़िए और आपको कोई और सवाल हो तो हमें ज़रूर पूछें। हाँ, अ, उनकी एक और महत्वपूर्ण रचना है जिसको आप ज़रूर देखें, सप्तपर्णा नाम से है। अ, एक महादेवी समग्र नाम से निर्मला जैन ने पूरी किताब निकाली है और उसमें आपको उनकी सभी रचनाएं मिल जाएंगी। अपने पुस्तकालय में पढ़िए, ज़रूर होगी वहाँ पर, तो आप उससे उनकी सभी रचनाओं के बारे में जान पाएंगे। और मेरा परिवार आप अवश्य पढ़ें, इसमें उन्होंने बहुत ही सरल भाषा में अपने प्यारे जीव जंतुओं के बारे में लिखा है, तो मेरा परिवार आप पढ़ें और महा अपनी इस कविता को लिए पढ़ते हुए अपने जीवन से निराशा को दूर करें, जोश के साथ, उत्साह के साथ, कितनी भी विपरीत परिस्थितियां आएं तब भी आगे बढ़ें और कभी भी ऐसा नहीं सोचें कि हम सुख में हैं तो हमें दूसरों के लिए क्यों करना। लोक कल्याण की भावना से अपने जीवन में आगे बढ़ें।
जी मैम, अगर परीक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाए तो क्या ऐसे प्रश्न आते हैं कि आपको एक छंद दे दिया जाएगा, फिर आपसे उसका विस्तृत अर्थ मांगा जाएगा, या फिर प्रश्न भी जो है इस कविता से लिए जाते हैं?
बिल्कुल, आ, आपको इसमें छंद दिया जाएगा और उसमें से प्रश्न बनेंगे।
हम्म। ठीक है।
तो जब आपने पूरा गीत पढ़ा है, पूरी कविता पढ़ी है, तो आपको अर्थ मालूम है, शब्दों के अर्थ मालूम है, तो आप उससे, उसका अर्थ समझते हैं। तो जो भी नीचे प्रश्न दिए हैं आप उन्हें लिख सकते हैं।
हम्म।
दूसरी बात ये कि काव्य सौंदर्य भी पूछा जाता है सी बी एस ई में, तो, तो आप उसमें काव्य सौंदर्य में बताएंगे कि भाषा क्या है। तो आपने अभी इसमें पढ़ा खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान भाषा है, विलोम शब्द भी इसमें प्रयोग किए गए हैं, पर्यायवाची भी इसमें प्रयोग किए गए हैं। छंद क्या है, तो ये जागरण गीत है, उद्बोधन गीत है। रस क्या है, बहुत महत्वपूर्ण बात है, इसमें वीर रस है, जोश है, उत्साह है।
जी। हम्म।
इस कविता को पढ़कर, सुनकर, इसका अर्थ समझकर मैं नहीं समझती कि आप सोए रह सकते हैं। आ, इसमें जोश आएगा ही आएगा, कितनी भी विपरीत परिस्थितियां हों। आपका जीवन केवल अपने लिए है क्या? केवल अपने लिए तो आ, क्या है कि पेड़ अपने फल खुद नहीं खाते,
बिल्कुल।
है ना, और नदी अपना पानी स्वयं नहीं पीती। तो आपको मनुष्य वही है जो मनुष्य के लिए मरे। तो यही भाव है आपकी, अप दीपो भव, खुद दीपक बनकर भी, स्वयं जलकर भी दूसरों के लिए प्रकाश पैदा करें। तो आपको जब इसका काव्य सौंदर्य लिखने के लिए आता है तो आप ये चार पांच बिंदु उसमें बातें लिखें और इसका उद्देश्य क्या है ये आपने जाना है और आप और जागरण गीतों के बारे में भी जानिए, महादेवी वर्मा के और लोकगीतों और गीतों के बारे में भी जानिए, छायावाद के जो और समकालीन कवि हैं उनके बारे में भी, पंत के गीत हैं, निराला के गीत हैं, तो उनको भी आप पढ़िए।
हम्म। जी, बहुत सुंदर आज का ये सत्र रहा मैम। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। आप कंचन भारद्वाज मैम हैं हमारे साथ, हिंदी प्रवक्ता हैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली से। बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो बहुत सुंदर हमारा आज का सत्र रहा और ज्ञान की बात करें तो हमने कक्षा 11 के बच्चों के लिए हिंदी का ये सत्र जो लिया आपकी पाठ्य पुस्तक से जाग तुझको दूर जाना, महादेवी वर्मा की ये खूबसूरत रचना और उनका परिचय पाकर, उनका गद्य और पद्य पर अपना एक उनका प्रकाश देखकर हम सभी बहुत हर्षित हैं। और कुछ पंक्तियाँ मैं आपके साथ साझा करना चाहूँगी और उन पंक्तियों के साथ मैं भी इस सत्र को अंत की ओर लेकर चलूँगी। विस्तृत नभ का कोई कोना, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा ना कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, परिचय इतना इतिहास यही, उमड़ी कल थी मिट आज चली। तो ये एक खूबसूरत रचना महादेवी वर्मा की।
इस नाम से एक किताब है, परिचय इतना इतिहास यही, उन्हीं के बारे में।
जी जी बिल्कुल, परिचय इतना बहुत खूबसूरत रचना है ये बिल्कुल उनकी।
जी।
तो अब हम कुछ ही मिनटों में C I T N C R T का एक और लाइव और इंटरेक्टिव सेशन लेकर आपके साथ जुड़ेंगे, जिसका विषय होगा कक्षा 12 के बच्चों के लिए economics and government budgets and its components को लेकर हम बात करेंगे। तो आप यूं ही हमसे जुड़े रहें। यहाँ मैं सृजन राजपूत आप सभी से चाहूँगी अनुमति। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद।